नमस्कार, आप सभी का स्वागत DD News पर। आप देख रहे हैं सांकेतिक भाषा का हमारा विशेष बुलेटिन। मैं हूं मुकुल शर्मा, मेरे साथ मौजूद हैं मेरी सहयोगी बीना सिंह। और आइए सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। इस साल 1 जुलाई से देश भर में लागू होंगे तीनों नए आपराधिक कानून। केंद्र सरकार ने जारी की अधिसूचना। छत्तीसगढ़ को आज पीएम ने दी चौंतीस हजार करोड़ रुपए से अधिक डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की सौगात। विकसित भारत विकसित छत्तीसगढ़ कार्यक्रम में बोले, आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर से मजबूत होगी विकसित छत्तीसगढ़ की नींव। सहकारिता क्षेत्र में आज देश में शुरू हुई दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारण योजना। pm modi ने किया 11 राज्यों में 11 पैक्स गोदामों का उद्घाटन। कहा, सिर्फ व्यवस्था नहीं, एक भावना है सहकारिता। गिरफ्त में आया हल्द्वानी हिंसा का मास्टरमाइंड। बनभूलपुरा में 8 फरवरी को हिंसा के बाद से फरार था अब्दुल मलिक। जल्द ही होगी अदालत में पेशी। तमिलनाडु में कांग्रेस को झटका। तीन बार से कांग्रेस की विधायक विजय धारिणी बीजेपी में शामिल। वहीं बीजेपी के चुनाव प्रभारियों की बैठक में लोकसभा चुनाव के लिए अगले 100 दिनों तक पार्टी की रणनीतियों पर हुआ मंथन। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच गठबंधन से कांग्रेस में नाराजगी। बीजेपी ने कहा, लोकसभा चुनाव से पहले दो भ्रष्टाचारियों का हुआ है मिलन। और उत्तर प्रदेश में पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द, 6 महीने के भीतर होगी दोबारा परीक्षा। आरओ और एआरओ प्रारंभिक परीक्षा की भी होगी जांच। मुख्यमंत्री ने कहा, अपराधियों पर होगी सख्त कार्रवाई। और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। देश में आपराधिक न्याय प्रणाली को पूरी तरह से बदलने के लिए अधिसूचित किए गए तीन नए कानून, भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1 जुलाई से लागू होंगे। केंद्र सरकार ने इससे जुड़ी अधिसूचना आज जारी कर दी है। तीनों कानूनों को पिछले साल 21 दिसंबर को संसद की मंजूरी मिल गई थी। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने भी 25 दिसंबर को इन कानूनों को अपनी सहमति दी थी।
केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी तीन अधिसूचनाओं के अनुसार नए कानूनों के प्रावधान एक जुलाई से लागू होंगे। ये कानून औपनिवेशिक युग के भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और अठारह सौ बहत्तर के भारतीय साक्ष्य अधिनियम की जगह लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ में पैंतीस हजार करोड़ की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ और शिलान्यास किया। पीएम ने विकसित भारत विकसित छत्तीसगढ़ कार्यक्रम में वर्चुअल माध्यम से जुड़कर इन परियोजनाओं की सौगात दी। ये परियोजनाएं सड़क, रेलवे, कोयला, बिजली और सौर ऊर्जा जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों से जुड़ी हैं। प्रधानमंत्री ने रायगढ़ में एनटीपीसी के 1600 मेगावाट के Lara super thermal power station के पहले चरण को राष्ट्र को समर्पित किया। पीएम ने इसके 1600 मेगावाट के दूसरे चरण की आधारशिला भी रखी। प्रधानमंत्री ने एसईसीएल की तीन प्रमुख फर्स्ट मॉडल कनेक्टिविटी परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया। इनसे कोयले की तेज, पर्यावरण अनुकूल और कुशल मशीनीकृत निकासी में मदद मिलेगी।
2014 में मोदी ने गारंटी दी थी कि सरकार ऐसी होगी कि पूरी दुनिया में हर भारतीय का माथा गर्व से ऊंचा होगा। ये गारंटी पूरी करने के लिए मैंने अपने आप को खपा दिया। 2014 में मोदी ने गारंटी दी थी कि सरकार गरीबों के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं रखेगी। गरीबों को लूटने वालों को गरीबों का पैसा लौटाना पड़ेगा। आज देखिए, गरीबों का पैसा लूटने वालों पर सख्त कार्रवाई हो रही है। गरीबों का जो पैसा लूटने से बचा है, वही पैसा गरीब कल्याण की योजनाओं में काम आ रहा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सहकारी क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना का भी शुभारंभ किया। नई दिल्ली के भारत मंडपम में हुए समारोह में प्रधानमंत्री ने सहकारी क्षेत्र से जुड़ी कई और बड़ी परियोजनाओं का भी शुभारंभ और शिलान्यास किया। 11 राज्यों की 11 प्राथमिक कृषि ऋण समितियों द्वारा संचालित सहकारी क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण योजना को बेहद अहम पहल माना जा रहा है। पीएम ने 500 अन्य प्राथमिक कृषि ऋण समितियों में गोदाम और कृषि भंडारण से जुड़ी सुविधा निर्माण का भी शिलान्यास किया।
प्रधानमंत्री ने देश भर में 18,000 प्राथमिक कृषि ऋण समितियों के कंप्यूटरीकरण का भी शुभारंभ किया। ये पहल केंद्र सरकार के सहकार से समृद्धि विजन के अनुरूप है। इससे न केवल इन समितियों की कार्यक्षमता बढ़ेगी, बल्कि छोटे और सीमांत किसानों को भी बड़े पैमाने पर लाभ होगा। इस अवसर पर अपने संबोधन में प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछली सरकारों ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। पीएम ने कहा कि अब इस क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी योजना शुरू होने से किसानों को बड़े पैमाने पर लाभ होगा।
दुनिया की सबसे बड़ी भंडारण योजना के तहत अगले पाँच वर्ष में 700 लाख मैट्रिक टन भंडारण की क्षमता तैयार की जाएगी। इस अभियान में सवा लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का खर्च आएगा। इस योजना के पूरा होने पर हमारे किसान अपने उत्पादों को अपनी जरूरत के मुताबिक भंडारण में रख करके स्टोर कर पाएँगे। उन्हें बैंकों से ऋण लेने में भी आसानी होगी और वो सही समय पर जब उनको ठीक लगे कि हाँ अब माल बेचने के लिए बाजार ठीक है, सही समय पर अपने उत्पाद को बाजार में ले जाकर बेच भी पाएँगे।
हल्द्वानी हिंसा के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक को उत्तराखंड पुलिस ने शनिवार को दिल्ली से गिरफ्तार कर लिया है। आईजी नीलेश आनंद भरने ने अब्दुल मलिक की गिरफ्तारी की पुष्टि की है। 8 फरवरी को बनभूलपुरा हिंसा के बाद से अब्दुल मलिक फरार चल रहा था। पुलिस ने कहा कि इसे जल्द ही अदालत में पेश किया जाएगा। हल्द्वानी हिंसा के बाद पुलिस ने अब्दुल मलिक और उसकी पत्नी सहित 9 लोगों के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला भी दर्ज किया था। हिंसा के बाद से पुलिस ने इसकी संपत्ति को भी कुर्क किया था। 8 फरवरी को हल्द्वानी के बनभूलपुरा क्षेत्र में मलिक के बागीचे में अवैध मदरसा और धर्मस्थल ढहाने गई पुलिस और प्रशासन की टीम पर स्थानीय लोगों ने हमला कर दिया था।
अब्दुल मलिक जो है जो जिस पे बयासी तिरासी कार्रवाई और हुई है और पुलिस काफ़ी जोरों से उसको तलाश रही थी। आज पुलिस ने जो है नैनीताल पुलिस ने उसको जो है अब्दुल मलिक को दिल्ली से अभी गिरफ्तार किया है। अब ये नैनीताल पुलिस जो है टीम अभी उस पर लगी हुई है और नैनीताल पुलिस जो है इसको जल्द ही जो है जो अपना कोर्ट में पेश करेगी।
जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले फंडिंग नेटवर्क को खत्म करने की दिशा में एनआईए ने बड़ा कदम उठाया है। एनआईए ने हंदवाड़ा नार्को टेरर केस में लश्कर तैयबा और हिजबुल मुजाहिदीन से संबंधित चार आरोपियों की संपत्तियों को कुर्क किया है। साथ ही यूएपीए की धारा 25 के तहत कुल दो करोड़ सत्ताईस लाख रुपए नकद भी जब्त किए गए हैं। मामले में एनआईए ने 15 लोगों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया है और अब तक कुल 12 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। किसान आंदोलन में घायल किसान प्रीतपाल सिंह के इलाज को लेकर पंजाब सरकार ने हरियाणा को पत्र लिखा कर ये कहा है कि उन्हें पंजाब के हवाले किया जाए ताकि उसका सही ढंग से उपचार कराया जा सके। पंजाब के मुख्य सचिव अनुराग वर्मा ने हरियाणा के मुख्य सचिव संजीव कौशल को पत्र लिखकर पीजीआई रोहतक में भर्ती किसान प्रीतपाल सिंह को पंजाब के अधिकारियों को सौंपने का अनुरोध किया है। यह सुनिश्चित करना है कि उनका इलाज पंजाब सरकार द्वारा पंजाब में मुफ्त किया जा सके। भारत गिटहब पर डेवलपर समुदाय में 2027 तक पहले स्थान पर पहुँच जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट के सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म गिटहब पर अमेरिका भी पहले नंबर पर काबिज है। माइक्रोसॉफ्ट के अध्यक्ष और सीईओ सत्या नडेला ने उम्मीद जताई है कि भारत अगले तीन साल में पहले स्थान पर काबिज हो जाएगा। भारत वर्तमान में गिटहब पर सबसे अधिक उत्पादक एआई प्रोजेक्ट बनाने वाले शीर्ष 10 वैश्विक समुदायों में दूसरे स्थान पर है। गिटहब पर भारत सबसे तेजी से बढ़ने वाला बाजार है। भारत के एक करोड़ बत्तीस लाख डेवलपर्स गिटहब पर हैं, जिनमें से 35 लाख अकेले 2023 में इस प्लेटफॉर्म से जुड़े। Microsoft code without barriers programme को इस महीने ही भारत में लॉन्च करने जा रहा है। इस प्रोग्राम के जरिए माइक्रोसॉफ्ट 2024 में भारत में पचहत्तर हजार महिला डेवलपर्स को कौशल और प्रमाणन प्रदान करेगा। भारत में डेवलपर्स वैश्विक स्तर पर गिटहब पर जनरेटिव एआई परियोजनाओं में दूसरा सबसे बड़ा योगदान करता है। इस निरंतर और महत्वपूर्ण वृद्धि के साथ गिटहब का अनुमान है कि भारत 2027 तक कुल डेवलपर आबादी में अमेरिका से आगे निकल जाएगा।
तमिलनाडु में तीन बार की सिटिंग विधायक एस विजयधारणी बीजेपी में शामिल हो गई हैं। जी हां, तमिलनाडु में आज उस समय कांग्रेस पार्टी को जोरदार झटका लगा जब विलावनकोड निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस विधायक विजयधारणी ने पार्टी को अलविदा कहते हुए बीजेपी का दामन थाम लिया। उन्हें लेकर पिछले कुछ दिनों से लगातार अटकलें लग रही थी। उनके कांग्रेस छोड़ने का एक मुख्य कारण पार्टी के आंतरिक मतभेद रहे। बहरहाल आज केंद्रीय राज्य मंत्री एल मुरुगन और भाजपा तमिलनाडु प्रभारी अरविंद मेनन की उपस्थिति में नई दिल्ली में वे भाजपा में शामिल हुई। लोकसभा चुनाव के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव के प्रभारी और सह प्रभारी की एक बैठक भाजपा मुख्यालय पर बुलाई। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन महामंत्री बीएल संतोष की मौजूदगी में इस बैठक में लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखकर अगले सौ दिन की रणनीति पर मंथन हुआ। ये बैठक पार्टी और संगठन के लिहाज से बेहद अहम मानी जा रही है, क्योंकि बीजेपी ने इस बार चुनाव में 370 सीट जीतने का लक्ष्य रखा है, जबकि एनडीए के लिए 400 पार सीट का मंत्र pm modi ने दिया है। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा लगातार हर जगह ये दावा कर रहे हैं कि उनकी पार्टी इस बार भी बड़े अंतर से जीत दर्ज करेगी और केंद्र में तीसरी बार एनडीए की सरकार बनेगी। वहीं लोकसभा चुनाव से पहले आखिरकार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, गोवा और चंडीगढ़ में साथ मिलकर चुनाव लड़ने की घोषणा की है। लेकिन पंजाब में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने अलग-अलग चुनाव लड़ने का फैसला किया है। दिल्ली में सात सीटों में से चार पर आम आदमी पार्टी और तीन पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी। कांग्रेस नेता मुकुल वासनिक ने बताया कि गुजरात में कांग्रेस 24 सीटों पर और आम आदमी पार्टी दो लोकसभा सीट भरूच और भावनगर पर लड़ेगी। हरियाणा में एक सीट कुरुक्षेत्र आम आदमी पार्टी के खाते में गई है, जबकि चंडीगढ़ लोकसभा सीट और गोवा की दो सीटों पर कांग्रेस ही चुनाव लड़ेगी। कुछ राज्यों में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन की घोषणा के साथ ही नाराजगी की खबरें भी सामने आने लगी हैं। कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे स्वर्गीय अहमद पटेल की बेटी मुमताज पटेल ने भरूच लोकसभा सीट पर आम आदमी पार्टी को दिए जाने पर निराशा जताई है। तो वहीं दिल्ली में हुए इस गठबंधन पर बीजेपी की प्रतिक्रिया भी सामने आई। केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी ने कहा कि ये चुनाव से पहले दो भ्रष्टाचारियों का मिलन है।
सदन में दलों के मिलने से दिल मिल जाते हैं और अगर दिल नहीं मिलते राजनेताओं के तो क्या जनता को ये मिला पाएँगे? खास तौर पे जब इनका मुकाबला प्रधानमंत्री मोदी जी जैसे नेतृत्व लेड भारतीय जनता पार्टी के संगठन से हो, एक ऐसा संगठन जहाँ पर हर बड़ा नेता कार्यकर्ता पहले है, नेता बाद में है, और वो जो शक्ति संगठन की है, वो जो शक्ति प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व की है, उनके सामने ये जो बेजोड़ गठबंधन है, इससे क्या लाभ मिलेगा?
संदेश खाली मामले पर केंद्रीय मंत्री और बीजेपी नेता मीनाक्षी लेखी ने पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने ममता बनर्जी पर मामले के मुख्य आरोपी और टीएमसी नेता शाहजहां शेख को संरक्षण देने के आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी बंगाल की बेटियों के साथ नहीं है, लेकिन बीजेपी बंगाल की बेटियों के साथ खड़ी है।
शाहजहां जो कि ममता बनर्जी जी के शासन काल का शाहजहां है, वो बादशाह शाहजहां तो वहीं कहीं कहाँ घूम रहा है किसी को पता नहीं है और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई है। जैसे पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल ना होकर पता नहीं कौन सी उसकी बपौती है कि वो अपने तरीके से वहाँ पर शासन को लताड़ सकता है और चल सकता है। किसी भी राज्य में जहाँ पर ममता नाम की मुख्यमंत्री हूँ और उनकी ममता शाहजहां और बादशाह जैसे लोगों के प्रति हो, लेकिन जो उत्पीड़ित बालक बालिकाएँ और माताएँ बहनें हैं उनके प्रति उनकी ममता ना उमड़े, तो ऐसे शासन का क्या ही कहें और क्या होना चाहिए।
पश्चिम बंगाल के संदेश खाली मामले पर ममता बनर्जी सरकार लगातार घिरती जा रही है। इस बीच राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की टीम आज भी संदेश खाली दौरे पर है। एनएचआरसी की टीम ने कल भी संदेश खाली का दौरा किया था। संदेश खाली की महिलाओं ने टीएमसी नेताओं पर जमीन पर कब्जा करने और महिलाओं के साथ यौन शोषण का आरोप लगाया है, जिसे लेकर लोग न्याय की मांग कर रहे हैं। संदेश खाली की महिलाओं ने टीएमसी नेता पर जमीन पर कब्जा करने और महिलाओं के साथ यौन शोषण का आरोप लगाया है, जिसे लेकर लोग मांग कर रहे हैं कि उन्हें जल्द से जल्द न्याय मिले और संदेश खाली हिंसा के मास्टरमाइंड शाहजहां शेख को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेजा जाए। वहीं पेपर लीक के आरोपों के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा रद्द कर दी गई है। भर्ती परीक्षा 17 और 18 फरवरी को आयोजित की गई थी। प्रदेश सरकार अगले छह महीने के अंदर भर्ती परीक्षा फिर से कराएगी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एसटीएफ जाँच और अब तक की कार्रवाई की समीक्षा के बाद शनिवार को ये फैसला लिया। उन्होंने कहा कि परीक्षाओं की शुचिता से कोई समझौता नहीं किया जा सकता और युवाओं की मेहनत के साथ खिलवाड़ करने वाले बख्शे नहीं जाएँगे।
ऐसे अराजक तत्वों के खिलाफ कठोरतम कार्रवाई होनी तय है। मुख्यमंत्री के निर्देश पर गृह विभाग ने परीक्षा निरस्त करने का आदेश भी जारी कर दिया है। भर्ती बोर्ड को लापरवाही बरतने वालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराकर कार्रवाई करने के निर्देश भी दिए गए हैं। सरकार ने प्रकरण की जांच एसटीएफ से कराए जाने का निर्णय लिया है और छह माह के अंदर पूरी शुचिता के साथ फिर से परीक्षा कराने और उत्तर प्रदेश परिवहन निगम की सेवा से अभ्यर्थियों को निःशुल्क सुविधा उपलब्ध कराने के निर्देश भी दिए गए हैं। मुख्यमंत्री ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा बीते 11 फरवरी को आयोजित की गई समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 से जुड़ी शिकायतों की भी जाँच कराने का निर्णय लिया है। इस संबंध में अपर मुख्य सचिव नियुक्ति एवं क्रमिक ने आदेश भी जारी कर दिया है। इसके मुताबिक बीते 11 फरवरी को आयोजित की गई समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2023 के संबंध में शासन को संज्ञान में लाए गए तथ्यों एवं शिकायतों के दृष्टिगत परीक्षा की शुचिता और पारदर्शिता के उद्देश्य में यह निर्णय लिया गया है कि परीक्षा के संबंध में प्राप्त शिकायतों का शासन स्तर पर परीक्षण किया जाए। आदेश में कहा गया है कि इस परीक्षा के संबंध में किसी भी प्रकार की शिकायत अथवा इसकी शुचिता को प्रभावित करने वाले तथ्यों के संज्ञान में लाना चाहें तो वह अपना नाम तथा पूरा पता और साक्ष्यों सहित कार्मिक तथा नियुक्ति विभाग की ईमेल आईडी जो कि S E C Y appoint at N I C dot in पर इस पर 27 फरवरी तक उपलब्ध करा सकते हैं। उत्तर प्रदेश के कासगंज में पटियाली दरियागंज मार्ग पर बेकाबू ट्रैक्टर ट्रॉली के तालाब में गिरने से हुए दर्दनाक सड़क हादसे में 22 लोगों की मौत हो गई, जिसके बाद ग्रामीण और पुलिसकर्मी राहत और बचाव कार्य में जुटे हुए हैं। जानकारी के मुताबिक मृतकों में ट्रॉली में सवार सात बच्चों और आठ महिला श्रद्धालु भी शामिल हैं। कई गंभीर लोगों यानी श्रद्धालुओं को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है तो कुछ को दूसरे बड़े अस्पतालों में रेफर किया गया है। बताया जा रहा है कि लोग गंगा स्नान करने जा रहे थे। जनपद कासगंज में हुए सड़क हादसे में मृतकों के शोक संतप्त परिजनों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। मृतकों के परिजनों को दो दो लाख और गंभीर रूप से घायलों को पचास हजार की सहायता राशि देने के निर्देश दिए गए हैं। दिल्ली विश्वविद्यालय आज 24 फरवरी को अपना सौवां वार्षिक दीक्षांत समारोह मना रहा है। इस समारोह में देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। उन्होंने सौवें वार्षिक दीक्षांत समारोह की अध्यक्षता की। इस दौरान उपराष्ट्रपति ने दिल्ली विश्वविद्यालय के मेधावी छात्रों को सम्मानित भी किया।
समारोह को संबोधित करते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि एक राष्ट्र के रूप में हम शक्तिशाली हो सकते हैं, लेकिन हमें इस बात का संज्ञान होना चाहिए कि दुनिया हमें कैसे देखती है। क्या हमारे प्रति दुनिया की कोई अलग धारणा है? आज भारत एक प्रभावशाली वैश्विक देश के रूप में उभरा है। उन्होंने युवाओं से आह्वान किया कि सरकारी नौकरियों के अलावा भी रोजगार के क्षेत्र में आपका भविष्य है। उन्होंने युवाओं से उद्यमी बनने पर जोर दिया।
Bharat has expectations from you friends, not just as government servants, but as innovators, entrepreneurs, and change makers. Our Amrit Kal is just beginning. The launch pad for Bharat at 2047, a future all of you will witness, my young friends, boys and girls. Some of us may not be around, but that future, I have no doubt, will be scripted by you, and India will be a global leader.
तो फिलहाल के लिए सांकेतिक भाषा के इस विशेष बुलेटिन में बस इतना ही। मुझे और मेरी सहयोगी को दीजिए अनुमति। नमस्कार।